लूका दो अध्याय एक से सात पद। उन दिनों में अगस्तुस केसर की ओर से आज्ञा निकली कि सारे जगत के लोगों के नाम लिखे जाएँ। यह पहली नाम लिखाई उस समय हुई जब किवूरनियुस सूरिया का हाकिम था और सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने नगर को गए। सो यूसुफ भी इसीलिए कि वह दाऊद के घराने और वंश का था, गलील के नासरत नगर से यहूदिया में दाऊद के नगर बेतलहम को गया कि अपने मंगेतर मरियम के साथ जो गर्भवती थी नाम लिखवाएँ। उसके वहाँ रहते हुए उसके जनने के दिन पूरे हुए और वह अपना पहलौठा पुत्र जने और उसे कपड़े में लपेटकर चरनी में रखा, क्योंकि उनके लिए सराय में जगह न थी। आमीन। मसीह में प्रिय भाई और बहनों, क्रूस के संदेश का यह तेरहवां सत्र है और आज मैं आपको बताऊँगा कि यीशु को क्यों चरनी में रखा गया।
This is session of the message of the cross, and I will explain to you about the reason why Jesus was laid in a manger.
यीशु का घुड़शाल में जन्म लेने का अर्थ एक जानवर से था जो कि चरनी में रखा गया और उसने गरीब जीवन जिया।
Jesus was born in a stable, meant for an animal, was laid in a manger, and lived a poor life.
जब उसे क्रूस पर चढ़ाया गया, उसके पूरे शरीर पर कोड़े मारे गए और उसने अपने सिर पर कोड़ों का ताज पहना और उसके हाथों और पैरों में वह छेदा गया।
When he was crucified, he was whipped all over his body, wore a crown of thorns on his head, and was nailed through his hands and feet.
वह नंगा क्रूस पर लटकाया गया। जो कपड़े वह पहने हुए था, रोम के प्यादों ने उन्हें चार टुकड़ों में बांट दिया और उसका अंगरखा चिट्ठियाँ डालकर एक प्यादे ने ले लिया।
He was hung on the cross naked. The garment he was wearing was divided into four pieces by the Roman soldiers, and his tunic was taken by one soldier by casting lots.
और साथ ही अपने एक तरफ रोम के प्यादे के द्वारा छेदे जाने से उसने अपना सारा पानी और लहू बहा दिया।
Also, he shed all his water and blood, being pierced in his side by a Roman soldier.
इन प्रत्येक प्रक्रियाओं में परमेश्वर का विधान पाया जाता है और यह परमेश्वर का विधान है और अनुग्रह है और कृपा है और हमें आशीष देने के लिए है।
God's providence is contained in each of these processes, and it is God's grace and favor and the providence to bless us.
जब हम आशीषों को विश्वास से ग्रहण करते हैं जो कि उसके विधान में है, तो हम अपने जीवन में आशीषों का आनंद ले सकते हैं।
When we take the blessings with faith contained in His providence, we can enjoy those blessings in our lives.
आज से मैं उन आशीषों के विषय में बताऊंगा जो परमेश्वर ने यीशु के द्वारा हमें दी है।
From today, I will explain the blessings God has given us through Jesus.
मुझे आशा है कि आप पिता परमेश्वर की प्रेम और इच्छा को साफ तौर पर समझ पाएंगे, जिसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, और प्रभु के प्रेम को जिसने अपना सब कुछ बलिदान कर दिया।
I hope you will clearly understand the love of God the Father, who has given His one and only Son, and the love of the Lord, who sacrificed His everything for sinners.
मैं प्रभु के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आप तमाम उन आशीषों को पाएं जो परमेश्वर हमें यीशु मसीह के नाम से देता है, और परमेश्वर को अपने हृदय की गहराई से महिमा दें।
I pray in the name of the Lord you will receive all the blessings that God wants to give us through the name of Jesus Christ and give glory to God from the depth of your heart.
मसीह में प्रिय भाई और बहनों और दर्शकों, आज का लेख यीशु के जन्म के विषय में बताता है।
Dear brothers and sisters in Christ, viewers and audiences, today's scripture talks about the birth of Jesus.
कुंवारी मरियम, जिसने यीशु को पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से जन्म दिया, वह अपने पति के साथ बेतलेहम को चली गई।
The Virgin Mary, who bore Jesus by the power of the Holy Spirit, went to Bethlehem with her husband Joseph.
उस समय बेतलेहम के सभी स्थान लोगों से भरे हुए थे और वहां पर कोई और स्थान नहीं था, इसलिए मरियम ने घुड़शाल की एक सराय में जन्म दिया, क्योंकि वहां पर यीशु को रखने के लिए कोई स्थान नहीं था।
At that time, all lodging in Bethlehem was full of people and there was no more room. So Mary gave birth in a stable of an inn.
जिसे कपड़ों में लपेटा हुआ था उसे एक चरनी में रखा गया, जो कि एक पात्र होता है जिसमें जानवरों का खाना होता है।
Because there was no place to lay Jesus was wrapped in Swaddling, he was laid in a manger, which is a vessel that contains the feed for animals.
आमतौर पर बच्चे एक आरामदायक कमरे में पैदा होते हैं और एक सुखदायी बिस्तर पर लेटे रहते हैं, पर क्यों यीशु जो कि परमेश्वर का एक लौता पुत्र है, क्यों वह एक घुड़शाल में पैदा हुआ और क्यों उसे चरनी में रखा गया?
Normally, babies are born in a cozy room and laid on a comfortable bed. But why was Jesus, the one and only Son of God the Almighty, born in a stable and laid in a manger?
यह भी परमेश्वर का विधान हमें आशीष देने के लिए है। सभोपदेशक तीन अट्ठारह कहता है, मैंने भी मन में कहा कि यह इसीलिए होता है कि परमेश्वर मनुष्यों को जांचे कि वे देख सके कि वे पशु के समान है।
This is also God's providence to bless us. Ecclesiastes 3:18 says, I also thought, as for man, God tests them so that they may see that they are like the animals.
जब परमेश्वर ने मनुष्यों को जांचा, वे पशुओं से कोई अलग नहीं थे। यह सुनने पर कुछ को आश्चर्य हो सकता है, क्यों है ऐसा कि मनुष्य जानवरों के समान है।
When God tested man, they were no different than animals.
परंतु यदि आप मनुष्यों की बुराई के बारे में सोचे तो अक्सर जानवरों से भी यह बदतर होती है।
Upon hearing this, some might wonder, why is it that men are like animals?
और यहाँ तक कि जानवरों में भी कुछ ऐसे हैं जो अपने साथी को जीवन भर नहीं बदलते और दूसरों को भी बिना किसी कारण से नहीं मारते अगर वो भूखे या उनका जीवन जोखिम में ना हो।
But if you think about the evilness of man, it is often worse than animals. The predators, like lions or leopards, do not usually kill other animals unnecessarily unless they are hungry or their life is threatened.
और जानवरों में कुछ ऐसे भी होते हैं जो अपने पूरे जीवन भर अपने साथी को नहीं बदलते और अपने छोटों के लिए अपने आप को बलिदान करते हैं।
Also, even among the animals, there are some that do not change their mate for their entire life and will sacrifice themselves for their young.
आपके घरों में कुत्ते वे अपने स्वामियों के लिए वफादार होते हैं और अपने स्वामियों के लिए कभी-कभार वो भी अपना जीवन बलिदान करते हैं।
Dogs in your houses are faithful to their masters, and they too will sacrifice their lives for their masters sometimes.
मैंने मुश्किल से ही सुना होगा कि किसी कुत्ते ने अपने मालिक को धोखा दिया हो, परंतु हम मनुष्य जो सभी प्राणियों के प्रभु है, दूसरे लोगों को बार-बार धोखा देते हैं।
I hardly heard of dog betraying its master, but we men, the Lord of all creatures, betray other people so many times.
मनुष्यों के विषय में आप क्या कहते हैं? अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए वो मार पिटाई करते हैं, विवेकहीनता से स्त्रियों, बच्चों या बीमारों को मार देते हैं।
They engage in wars to fulfill their desires.
यहाँ तक कि परिवारों और पड़ोसियों में भी सच्चा प्रेम ढूंढ पाना मुश्किल है।
They kill women, children, or sick people indiscriminately.
तलाक दर लगातार बढ़ता जा रहा है।
It is difficult to find true love even among the families and neighbors.
वे लड़ते हैं, मुकदमा चलाते हैं, यहाँ तक कि माता-पिता बच्चों और भाइयों और बहनों के बीच भी हत्या कर देते हैं।
The divorce rate is constantly on the rise, and they fight, sue, or even kill between parents, children, and among brothers or sisters.
यदि यह उनके लाभ का नहीं होता, वे अपने माता-पिता, अध्यापकों, यहाँ तक कि अपने पुराने दोस्तों को भी धोखा देते हैं।
If it is not beneficial for themselves, they betray their parents, teachers, or even old friends.
अक्सर हमें ऐसे लोग मिलते हैं जो भलाई के साथ बुराई करते हैं। लोग दूसरे लोगों को खरीदते और बेचते हैं।
Often we find people who return good with evil.
कभी-कभार वे अपने बच्चों को भी बेच देते हैं। यहाँ तक कि छोटे-छोटे बच्चे भी गिरोह बना देते हैं और ऐसे काम करते हैं जिन्हें बता नहीं सकते हम।
People buy and sell other people, and sometimes they even sell their own children.
हर दिन समाचार में हमें बहुत सी तकलीफदायक चीज़ें सुनने को मिलती हैं जिनकी कल्पना भी नहीं की जा सकती।
Even young students form gangs and do things that we cannot even mention.
इन तमाम कामों को देखकर हम कह नहीं सकते कि मनुष्य जानवरों से बेहतर है।
In the news every day, we hear so many miserable things that are not even imaginable.
आरंभ से परमेश्वर ने मनुष्य को अपने भले और पवित्र स्वरूप में रचा था, परंतु आदम की गिर जाने के बाद मनुष्य पापी बन गया और उन्होंने परमेश्वर के भले स्वरूप को खो दिया।
Seeing all these things, we cannot say men are better than animals. Originally, God made man in his good and holy image.
उनकी आत्मा मर गई।
But after Adam's fall, man became sinners and they lost the good image of God.
वे केवल देह और प्राण में ही जीवित रह गए, इसलिए वे जानवरों के समान हो गए जिनके पास केवल देह और प्राण है।
Their spirit died, and they came to live only with soul and body.
जैसे जैसे उनके अधिक और अधिक हृदय कलंकित होते गए, अपनी इच्छाओं और वासनाओं के चलते उन्होंने बहुत से प्रकार के पाप किए।
They became like animals that have only soul and body. As their hearts were stained with more and more sins, following their lust and desires, they came to commit so many kinds of sin.
कैसे इस तरह का मनुष्य जो एक जानवर के समान बन गया पवित्र स्वर्ग के राज्य में प्रवेश कर सकता है? वे केवल स्वर्ग में तभी जा सकते हैं जब वे मनुष्यों के कर्तव्यों को वापस प्राप्त कर सकें और परमेश्वर की संतान बन सकें।
How can a man like this, who became just like animals, enter into the holy kingdom of heaven? They can go into the heavenly kingdom only when they recover the duty of man and become God's children.
इसलिए यीशु इस धरती पर आया और एक चरनी में उसे रखा गया ताकि मनुष्य जाति को मुक्ति दें और बचाएं जो जानवरों से कोई अलग नहीं थे।
The reason why Jesus came to this earth and was laid in a manger was to redeem and save the mankind who were no different than animals.
यूहन्ना छह अध्याय इक्यावन पद कहता है, जीवन की रोटी जो स्वर्ग से उतरी मैं हूँ, यदि कोई इस रोटी में से खाएँ तो सर्वदा जीवित रहेगा, और जो रोटी मैं जगत के जीवन के लिए दूँगा वह मेरा मांस है।
John chapter 6 verse 51 says, I am the living bread that came down from heaven.
If anyone eats of this bread, he will live forever.
मनुष्यों की रोटी जो स्वर्ग से उतरी है, उसका अर्थ है परमेश्वर के वचनों को अपने हृदय में रखना।
This bread is my flesh, which I will give for the life of the world.
वचन इस धरती पर देह में आया।
Man eating the bread that came down from heaven means keeping the word of God in their heart.
जिस प्रकार हमारा शरीर केवल भोजन के द्वारा जीवित रहता है, उसी प्रकार हमारी आत्मा भी केवल आत्मिक भोजन से ही जीवित रहती है।
The Word came to earth in flesh.
यीशु वचन है जो इस धरती पर देह में होकर आया।
Just as our body can live only with food, our spirit can also live only with spiritual food.
यीशु जो वचन है इस धरती पर देह में होकर आया और मनुष्य जाति के लिए भोजन बन गया जो जानवरों के समान थे।
Jesus is the Word who came to this earth in flesh.
अब मनुष्य अपने कर्तव्यों को वापस प्राप्त कर सकता है और परमेश्वर के खोए हुए स्वरूप को।
Jesus, who is the Word, came to this earth and became the food of life for mankind who are like animals.
इस सच्चाई को हमें महसूस कराने के लिए यीशु को चरनी में रखा गया। मसीह में प्रिय भाई और बहनों, तो फिर कैसे हम जानवरों के जैसे जीवन से अलग हो सकते हैं और सच्चा जीवन प्राप्त कर सकते हैं?
Mankind could now recover their duty and the lost image of God. Jesus was laid in a manger to let us realize this fact.
हमारे कर्तव्यों को करने का और मनुष्यों के समान जीवन यापन करने का मार्ग क्या है?
Dear brothers and sisters in Christ, then how can we get away from an animal-like life and gain true life?
सभोपदेशक बारह अध्याय तेरह पद कहता है, सब कुछ सुना गया, अंत की बात यह है कि परमेश्वर का भय मान और उसकी आज्ञाओं का पालन कर, क्योंकि मनुष्य का संपूर्ण कर्तव्य यही है।
What is the way for us? Do our duty and live as a man.
जैसा कि पढ़ा गया, मनुष्य का संपूर्ण कर्तव्य परमेश्वर का भय मानना और उसकी आज्ञाओं का पालन करना है।
Ecclesiastes chapter 12, verse 13 says, Now all has been heard. Here is the conclusion of the matter.
नीति वचन आठ अध्याय तेरह पद कहता है, यहोवा का भय मानना बुराई से बैर रखना है।
Fear God and keep His commandments. This is the whole duty of man.
परमेश्वर की आज्ञाओं को मानना बाइबल में पाई जाने वाली आज्ञाओं का पालन करना है, जो कि परमेश्वर का वचन है।
It is said, the whole duty of man is to fear God and keep His commandments.
ऐसी बहुत सी आज्ञाएं हैं, जैसे कि हमेशा आनंदित रहो, लगातार प्रार्थना करते रहो, हर परिस्थिति में धन्यवाद दो, बैर ना करना, शराब ना पीना, सबत को पवित्र मानना, वाचाओं को पूरा करना, हर बुराई से बचे रहना, विवाद से दूर रहना।
Proverbs chapter 8 verse 13 says, to fear the Lord is to hate evil. To keep God's commandments is to keep the commands recorded in the Bible, the Word of God. There are so many commands such as be joyful always, pray continually, give thanks in all circumstances, do not envy, do not hate, do not get drunk, keep the Sabbath, keep your vows, avoid all kinds of evil, and cast off arguments.
हमें वह काम नहीं करना चाहिए जिसे बाइबल हमें नहीं करने को कहती है। वह काम करना चाहिए जिसे हमें वह करने को कहती है। जिसे रखने को कहती है वह रखना चाहिए, जिसे निकालने को कहती है निकाल देना चाहिए। इस तरह से बाइबल की आज्ञाओं का पालन करना परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करना है।
We should not do what the Bible tells us not to do and do what it tells us to do, keep what it tells us to keep, and cast off what it tells us to cast off.
परंतु ऐसे बहुत से लोग हैं जो अपने होठों से अंगीकार करते हैं कि मैं परमेश्वर पर विश्वास करता हूँ, परमेश्वर का भय मानता हूँ, परंतु वे परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन नहीं करते।
To keep the commands in the Bible like this is to keep God's commandments.
परंतु परमेश्वर वह आज्ञाएं हमें इसलिए नहीं देता कि वह हमें मुश्किल में डाले।
But there are many people who confess with their lips, I believe in God, I fear God, but they do not keep God's commands.
आपको ऐसा लग सकता है कि यह मुश्किल है। जब आप नए विश्वासी होते हैं तो मुश्किल हो सकता है, लेकिन जब आप आत्मा में आए तो यह मुश्किल नहीं है।
But God does not give us those commands to give us hard time.
यहाँ तक कि संसार के माता-पिता भी अपने बच्चों से बहुत सी बातें कहते हैं कि अच्छे से पढ़ाई करो, संतुलित आहार खाओ, शांत रहो।
You may think it is hard, but while you are a new believer, it might be hard, but as you come into the Spirit, it is not hard.
क्या ये बातें बच्चों को कठिनाई में डालने के लिए कही जाती हैं? बिल्कुल नहीं। माता-पिता ये बातें अपने बच्चों की भलाई के लिए कहते हैं।
Even the parents in the world ask many things of their children.
क्योंकि आप अपने बच्चों से प्रेम रखते हैं, इस कारण आप उन्हें यह नहीं सिखा सकते कि पढ़ाई करना मुश्किल है इसलिए खेलते रहिए, या फिर घर को साफ करना भारी है इसलिए गंदे रहिए।
Study well, eat a balanced diet, be polite, keep yourself clean. Are these things to give a hard time to the children? Of course not. Parents ask these things for the benefit of their children.
आप अपने बच्चों की सुविधा के लिए ऐसा नहीं कह सकते कि आपको हर दिन नहाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत से दिनों में एक बार नहाइए।
Only because you love your children, you cannot teach them saying things like studying is difficult, so just play around.
आप एक दिन में केवल एक बार हाथ और पांव धोइए। क्योंकि आप अपने बच्चों से प्रेम करते हैं इसलिए आप उन्हें कहते हैं कि आप यातायात के नियमों का पालन करना।
It is burdensome to clean the house, so just be dirty. You cannot say for the Sake, you don't have to take shower every day.
क्या ये माता पिता का प्रेम नहीं है? यदि आप सचमुच अपने बच्चों से प्रेम रखते हैं तो आपको उन्हें सिखाना चाहिए कि वह मनुष्यों के कर्तव्यों को करे।
Do it once in a couple of days. You can just wash your hands and feet once a day. Because you love your children, you say, watch out for the traffic.
हमारे पिता परमेश्वर भी हमें वही काम करने की आज्ञा देते हैं जो हमें मनुष्य होने के नाते करना चाहिए।
Look left and right and keep the traffic signal.
जिसे परमेश्वर हमें नहीं करने को कहता है, वह हमारे लिए ज़रूरी है कि हम क्लेश और दुखों में और नर्क में ना गिर जाएं।
Isn't this love of the parents? If you truly love your children, you should teach them to do the duty of man.
जो कुछ वह हमें करने को कहता है, वह हमारे लिए आशीषों और उत्तर प्राप्त करने के लिए ज़रूरी है और अंत में स्वर्ग के राज्य में जाने के लिए वह हमें कुछ काम करने को और ना करने को कहता है ताकि हम नर्क में ना गिरें।
Our God the Father also commands us to do the, the things that we should obviously do as men. What God commands us not to do is necessary for us not to have trials and tests and not to fall into hell.
वह हमें कुछ कामों को करने को और आज्ञा का पालन करने को कहता है ताकि हम स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करें।
What He tells us to do is needed for us to receive blessings and answers.
वह हमें कह रहा है कि हम परमेश्वर के खोए हुए स्वरूप को प्राप्त करें, पिता के रूप को।
And finally, go to the kingdom of heaven. He tells us not to do or cast off certain things so that we will not fall into hell.
इस तरह से हम संपत्ति और आशीषें प्राप्त कर सकते हैं, स्वस्थ हैं और दूसरी आशीषें।
He tells us to do and keep certain things so that we will enter heavenly kingdom.
यहाँ तक कि आपके बच्चे भी यदि वे आपसे प्रेम करते हैं, भरोसा रखते हैं, तो वो भी आपका पालन करते हैं।
He is telling us to recover the lost image of the Father.
उसी प्रकार से यदि आप परमेश्वर से प्रेम रखते हैं जिसने अपना इतना महान प्रेम हमें दिया है और प्रभु से जो हमारे लिए क्रूस पर चढ़ा, तो परमेश्वर के वचनों का पालन करना कोई मुश्किल नहीं है।
This way, we can also receive blessings or wealth and health and other blessings.
मुझे आशा है कि आप परमेश्वर के पुत्र का टूटी फूटी घुड़चाल में जन्म लेना और चरनी में रखे जाने के विधान को महसूस करेंगे।
Even your children obey your words if they love and trust you. In the same way, if you love God, who has given us such great love, and the Lord who was crucified for us, then it is not difficult for us to obey God's word.
इस तरह से मुझे आशा है कि आप परमेश्वर का भय मानेंगे अपने हृदय की गहराई से और परमेश्वर के खोए हुए स्वरूप को पूरी तरह से पुनः प्राप्त करेंगे।
I hope you will realize the providence of the Son of God being born in a shabby stable and laid in a manger.
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, यीशु राजाओं का राजा है और प्रभु का प्रभु है। वह सृष्टिकर्ता परमेश्वर के साथ एक है। यूहन्ना एक अध्याय तीन पद कहता है, सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ और जो कुछ उत्पन्न हुआ उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न न हुई।
This way, I hope you will fear God from the depth of your heart and recover the lost image of God completely.
यूहन्ना तीन अध्याय पैंतीस पद कहता है, पिता पुत्र से प्रेम रखता है और उसने सब वस्तुएं उसके हाथ में दे दी है।
Dear brothers and sisters in Christ, Jesus is the King of Kings and the Lord of Lords, and He is the one with God the Creator.
इसी प्रकार से यीशु जो सब चीज़ों का स्वामी है, वह स्वर्ग की सारी महिमा को छोड़ते हुए इस निकम्मी धरती पर आया और एक जानवर की नीच चरनी में जन्म लिया।
John chapter 1 verse 3 says, Through him all things were made, but without him nothing was made that has been made. John chapter 3 verse 35 says, The Father loves the Son and has placed everything in his hands.
न केवल तब जब उसने जन्म लिया, परंतु अपने पूरे जीवन में उसने गरीबी में जीवन जिया। हमारे पास तो कुछ किराए के या दूसरे घर है, परंतु उसके पास तो किराए का भी घर ना था।
Likewise, Jesus, who is the master of all things, came to this wretched earth and was born in a lowly stable of an animal, leaving behind all the glory of the heavenly kingdom.
मत्ती आठ अध्याय बीस पद में कहा गया, लोमड़ियों के भट्ट और आकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं, परंतु मनुष्य के पुत्र के लिए सिर धरने की भी जगह नहीं है।
Not only when he was born, but throughout his whole life, he lived a life in poverty.
वह बिना किसी स्थायी घर के सुसमाचार का प्रचार करने के लिए यहाँ वहाँ जाता रहा, बीमारों को चंगा किया।
We have some rented house or other houses, but he did not even have a rented house.
कभी कभार वह प्यासा था, भूखा और थका हुआ था, परंतु उसने बिना आराम किए वचन का प्रचार किया।
As said in Matthew chapter 8 verse 20, foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has no place to lay his head.
ऐसा नहीं कि उसके pass अमीर जीवन जीने के लिए योग्यता नहीं थी। यीशु ने पानी में से दाखरस बनाया और पांच रोटी और दो मछलियों से पांच हजार लोगों को खाना खिलाने का चमत्कार दिखाया और फिर बारह टोकरियां उस खाने की उठाई गई जो बच गया था।
He moved around here and there without any permanent home to preach the gospel and heal the sick. Sometimes he was thirsty, hungry, or tired, but he preached the word without resting.
यह भी जैसे ही उसने आज्ञा दी, जब पतरस ने मछली को पकड़ा तो उस मछली के मुंह में एक सिक्का था।
It is not that he did not have the ability to lead a rich life.
यदि वह अपने सामर्थ्य अपने लिए इस्तेमाल करता तो वह एक अमीर जीवन से भी अच्छा जीवन जी सकता था, परंतु क्या कारण है कि उसने एक गरीब जीवन जिया?
Jesus made wine out of water and performed a miracle to feed more than 5,000 people with only five loaves and two fish, then taking up 12 baskets of what remained.
दूसरा कुरिन्थियों आठ अध्याय नौ पद कहता है, तुम हमारे प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह जानते हो कि वह धनी होकर भी तुम्हारे लिए कंगाल बन गया, ताकि उसके कंगाल हो जाने से तुम धनी हो जाओ।
Also, as he commanded, when Peter caught a fish, a coin was in the mouth of the fish. If he used His power for himself, he could have led more than a rich life.
अमीर यीशु हमें अमीरी की आशीष देने के लिए गरीबी से गुजरा।
But what is the reason that he led a poor life?
मनुष्य शुरुआत से ही गरीब नहीं था।
2 Corinthians chapter 8 verse 9 says, For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, so that you through his poverty might become rich.
जब वह अदन की वाटिका में था, सब कुछ बहुतायत का था और भूमि बहुमूल्य फल उगाती थी ताकि वे केवल पेड़ों से खा सकें। परंतु आदम के गिर जाने के बाद मनुष्यों के साथ साथ सब कुछ श्रापित हो गया और यह धरती ऊंट और कटारे उगाना शुरू हो गई ताकि मनुष्य अपने माथे के पसीने के परिश्रम से भोजन खा सकें।
The rich Jesus suffered poverty to give us the blessings of richness. Man did not have poverty from the beginning.
मनुष्य जाति का इस प्रकार से गरीबी में रहने का कारण वह श्राप था जो आदम के पाप के कारण उन पर आ गया।
When they were in the Garden of Eden, everything was abundant, and the ground produced rich fruits, so they could just eat from the trees.
हालाँकि गरीब होना अपने आप में कोई पाप नहीं है, परंतु यह भी उस श्राप का एक हिस्सा है जो हमारे ऊपर आदम के पाप के कारण आया।
But after Adam's fall, everything was cursed along with man, and the earth began to produce thorns and thistles, so that man could gain food by toil and sweat of their brow.
इसलिए यीशु ने स्वयं एक गरीब जीवन जीने के द्वारा हमें गरीबी से मुक्त किया ताकि हम एक अमीर जीवन जी सकें।
The reason why mankind came to suffer from poverty is a curse that fell on them due to Adam's sin.
हालाँकि गरीब होना अपने आप में कोई पाप नहीं है, इसलिए हमारे प्रभु को अपना लहू नहीं बहाना पड़ा इसे मुक्ति दिलाने के लिए।
Of course, being poor itself is not a sin, but it is still a part of the curse that fell on us due to Adam's sin.
इसके बदले हमारा प्रभु एक गरीबी में जन्मा, गरीबी में जीवन जिया कि हमें गरीबी से मुक्त करें। परंतु यदि यह पाप होता तो अवश्य ही इसके लिए लहू बहाना पड़ता।
Therefore, Jesus redeemed man from their poverty by living in poverty himself, so that we could live in richness.
पाप की मजदूरी मृत्यु है, केवल लहू के द्वारा ही पाप माफ किए जाते हैं। इसी कारण से हमारा प्रभु जिसके अंदर ना तो कोई मूल पाप ना ही स्वयं का किया गया पाप था, उसने अपना कीमती लहू बहाया।
Since poverty is not sin, our Lord did not have to shed his blood to redeem us from it.
उसने कांटों का ताज पहना कि हमारे विचारों के द्वारा किए हुए पापों को क्षमा करे। उसके हाथों और पैरों पर छेदा गया, वह नंगा था, पूरे शरीर पर कोड़े मारे गए और उसने अपना तमाम पानी और लहू भी बहाया जब उसके एक तरफ भाले से मारा गया ताकि हमारे तमाम पाप माफ हो सकें।
Instead, our Lord was born and lived a life in poverty to redeem us from poverty. But if it's sin, there must be shedding of blood. The wages of sin is death, and only by blood sins can be forgiven.
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, कुछ लोग कहते हैं कि यह सही नहीं है अगर हम परमेश्वर से तात्विक आशीषें मांगे, लेकिन बाइबल में ऐसे बहुत से वादे हैं कि परमेश्वर हमें अमीर बनाएगा।
That is why our Lord, who had neither original sin nor self-committed sins, shed his precious blood. He wore the crown of thorns to forgive us of our sins committed in thoughts. He was nailed to hands and feet, was naked, and was with all his body, and also shed all his water and blood by being pierced in his sides to forgive us of all our sins.
साथ ही वे भी जिन्होंने परमेश्वर का भय माना, उसके वचनों का पालन किया, जैसे कि अब्राहम विश्वास का कुलपिता, इसहाक, याकूब, यूसुफ और दानियल, उन्होंने बहुतायत और आशीषित जीवन जिया।
Dear brothers and sisters in Christ, but some people say it is not right to ask God for material blessings.
हमें भी प्रभु के अनुग्रह से अमीरी की आशीषों का आनंद लेना चाहिए जिसने हमें गरीबी से छुड़ाया है। जब हम पर्याप्त धनवान होते हैं, हम परमेश्वर को महिमा दे सकते हैं।
But in the Bible, there are many promises God will make us rich.
यदि हम गरीब होकर आप कहते हैं कि यीशु मसीह पर विश्वास करो तो आप आशीष पाएंगे, तो सुनने वाला क्या कहेगा?
Also, those who feared God and obeyed His word, such as Abraham, the patriarch of faith, Isaac, Jacob, Joseph, and Daniel, led abundant and blessed lives.
वह कहेगा कि पहले आप स्वयं आशीष पाइए। यदि आप बीमार होकर ये कहेंगे कि आप ठीक हो जाओगे अगर आप प्रभु को ग्रहण करोगे, तो वो कहेंगे कि आप पहले स्वयं चंगे हो जाइए।
We should also be able to enjoy the blessing of richness by the grace of the Lord who has redeemed us from poverty.
इस तरह से आप परमेश्वर को महिमा नहीं दे सकते। हालाँकि हमें अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए नहीं मांगना चाहिए, परंतु केवल परमेश्वर की महिमा के लिए।
We can give glory to God when we are rich enough.
याकूब चार दो में लिखा है, तुम लालसा रखते हो और तुम्हें मिलता नहीं, तुम हत्या और डाह करते हो और कुछ प्राप्त नहीं कर सकते, तुम झगड़ते और लड़ते हो, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं, तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो।
If we say being poor, if you believe in Jesus Christ, you receive blessings, then what will the listener say? He would say, you receive blessings first. If you say being sick, you will be healed when you accept the Lord, they will say, you can be healed first. You cannot give glory to God. Of course, we should not ask for our own desires, but only the glory of God.
परंतु आप गलत मनसा और अपने ही खुशी के लिए मांगते हैं, इसलिए परमेश्वर आपको उत्तर नहीं देता, क्योंकि जब वासना गर्भ होती है तो यह पाप को जन्म देती है, जब पाप पूरा होता है तो वह मृत्यु लाता है।
James chapter 4 verses 2 to 3 says, You do not have because you do not ask God. When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives, and you may spend what you get on.
परमेश्वर आपको उत्तर नहीं देता क्योंकि हम अपने भोग विलास के लिए मांगते हैं।
Your pleasures.
क्योंकि वह मृत्यु का मार्ग है।
You ask with wrong motives for your desires.
इसलिए मैं हमेशा से आपको बताता हूँ कि बुराई दूर करो और आत्मा में आओ।
God does not give to His children because they ask to fulfill their wrong motives.
अगर आप आत्मा में जाओगे तो तेज़ी से आपको आशीषें मिलेगी, और यदि आप संपूर्ण आत्मा में आएँगे तो आशीषें और भी तेज़ी से और महान होगी।
And when lust has conceived, it gives birth to sin. And when sin is accomplished, it brings forth death.
यदि आपके पास विश्वास है, आर्थिक आशीषें प्राप्त करने के बाद अपना पैसा आप कैसे खर्च करेंगे?
God does not give because asking without lust is the way of death.
आप किसी भोग विलास में लिप्त नहीं होगे, परंतु अनाथों, विधवाओं की सहायता करेंगे, मिशनरी का कार्य करेंगे, चर्च भवनों को बनाएँगे, आत्माओं को बचाने के लिए आप इस्तेमाल करेंगे।
That is why I always tell you to cast off all evil and come into spirit. If you go into spirit, blessings will be given very quickly.
आशीषें प्राप्त करने के द्वारा परमेश्वर को महिमा देंगे और वापस जो आशीषें आपने पाई है आप परमेश्वर को अर्पण करेंगे, ताकि आप स्वर्ग के राज्य में और भी अधिक प्रतिफल इकट्ठा कर सकें।
If you go into the whole spirit, the blessings will be even quicker and greater. If you have faith, how will you spend your money after you receive financial blessing?
मसीह में प्यारे भाई और बहनों, मत्ती सात अध्याय सात से ग्यारह पद में लिखा है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा।
You will not indulge in luxury, but help the orphans and widows, do missionary works, and build churches.
क्योंकि जो कोई माँगता है उसे मिलता है, जो ढूंढता है वह पाता है, जो खटखटाता है उसके लिए खोला जाएगा।
You will use it for saving souls. You can give glory to God by receiving blessings, and you can offer back to God the blessings you receive, so you can store up more rewards in the kingdom of heaven.
तुम में से कौन ऐसा मनुष्य है यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे तो वह उसे पत्थर दे, मछली मांगे तो सांप दे।
Dear brothers and sisters in Christ, Matthew chapter 7 verses 7 to 11 says, Ask and it will be given to you.
सो जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएँ देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्तुएँ क्यों ना देगा?
Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. For everyone who asks receives, he who seeks finds, and to him who knocks, the door will be opened.
परमेश्वर ने पुराने और नए नियम की आयतों में से आपसे बहुत से आशीषों के वादे किए हैं। क्या आपने आशीषों के इन वादों को अपने दिमाग में रखा है?
Which of you, if his son asks for bread, will give him a stone?
आपको उन्हें अपने हृदय में रखना चाहिए ताकि आप जान पाए कि आशीषें कैसे प्राप्त कर सकते हैं।
Or if he asks for a fish, will give him a snake?
उदाहरण के लिए मत्ती सात सात में लिखा है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा।
If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him?
हाँ, जब आप मांगेंगे प्रार्थनाओं में परमेश्वर आपको देगा, और खोजो तो तुम्हें मिलेगा। तो क्या ढूंढना है आपको?
There are many words of blessings in both Old and New Testaments.
क्या आपको दिया जाएगा? आपको ये तमाम बातें पता होनी चाहिए।
Then do you keep those words in your mind?
द्वार पर खटखटाओ तो आपके लिए खोला जाएगा।
You should keep them in your heart so that you know how to receive blessings.
किस प्रकार का द्वार आपको खटखटाना है? क्या घर का द्वार?
For example, you know, ask and it will be given to you?
क्या है इस द्वार का आत्मिक अर्थ और क्या हमारे लिए खोला जाएगा?
Yes, you do. God will give you when you ask and pray.
आपको इन वचनों का आत्मिक अर्थ समझना चाहिए।
Also, seek and you will find.
परमेश्वर के तमाम वचन हमारी आत्मा के लिए समृद्ध होने के लिए आशीषें हैं और नए यरूशलेम ले जाने के लिए।
Then what is to seek? What do you have to seek? What will be given?
लेकिन बहुत बार सुनने के बाद आप तुरंत भूल जाते हैं।
You should know all these things. Knock on the door and it'll open to you.
जैसे कि भजन संहिता में लिखा है कि आप दिन रात परमेश्वर के वचनों पर मन लगाओ।
In what kind of door do you have to knock? A house key?
यदि आप उन संदेशों पर मनन करें जो आप हर सप्ताह सुनते हैं, जैसे कि परिचय, संरचना, निष्कर्ष और संदेश के मुख्य संदेश, उन्हें अपने हृदय में रखें, तो जल्दी ही आप आत्मिक क्षेत्र को पढ़ सकते हैं और आत्मा में जा सकते हैं।
What is the spiritual meaning of this door? Also, what will be open to us? You should know these things. God's words are all words of blessings for our spirits to be prosperous and to lead us to New Jerusalem.
और साथ ही इसके भी उत्तर है कि आप क्यों बीमार होते हैं, क्यों आप उत्तर प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं।
But many times you just forget right after you hear it. As it says in Psalms, you meditate on the word of God day and night.
आत्मिक क्षेत्र का नियम कहता है कि आप अच्छे स्वास्थ्य की ओर आर्थिक तौर पर और जो कुछ भी आप करते हैं सब कुछ में आशीषें प्राप्त कर सकते हैं।
If you meditate three messages you listen every week, like what the introduction, the main contents, conclusion of the word, and keep them in your heart every week, soon you will see through in the spiritual realm and you will gain strength to go into spirit.
और ये वचन स्वयं परमेश्वर है। यह कहने की जरूरत नहीं कि माता पिता अपने बच्चों को जो कुछ वो चाहते हैं उन्हें देते हैं। हमारा पिता परमेश्वर जो प्रेम से भरा है वह भी अपने बच्चों को जो कुछ वे विश्वास से मांगते हैं देना चाहता है।
Also, there are answers as to why you are sick and why you are not receiving blessings.
परंतु हम परमेश्वर से आशीष केवल मांगने से प्राप्त नहीं कर सकते कि पिता मुझे आशीष दीजिए।
In the Bible, there are rules and formulas for you to receive answers and blessings of wealth and health.
उसकी एक शर्त है। उदाहरण के लिए तीसरा यूहन्ना एक अध्याय दो पद कहता है, हे प्रिय, मेरी यह प्रार्थना है कि जैसे तू आत्मिक उन्नति कर रहा है वैसे ही तू सब बातों में उन्नति करें और भला चंगा रहें।
This word is God. It goes without saying that parents want to give their children what they desire. Our God the Father, who is full of love, also wants to give whatever his children ask with faith.
आप में से बहुत से परमेश्वर के इस वचन को जानते हैं और सुना है, और आप में से कुछ लोग ने तो इसे याद भी किया है।
But we cannot
और यह भी जानते हैं कि बाइबल में ये कहाँ है। तो फिर आपको परमेश्वर की आशीषों का अनुभव करने के लिए, सब कुछ में सफलता पाने के लिए और अच्छा स्वास्थ्य पाने के लिए क्या करना चाहिए?
For example, 3 John chapter 1 verse 2 says, Beloved, I pray that in all respects you may prosper and be in good health, just as your soul prospers.
जैसे कि कहा गया, जैसे तेरा प्राण समृद्ध होता है, आपके प्राण को समृद्ध होना चाहिए। यदि आप समझें कि आपका प्राण समृद्ध होना क्या है और इसके अनुसार अगर कार्य करते हैं तो आप स्वस्थ रहेंगे, सब कुछ आपके साथ भला चंगा होगा।
Most of you know this verse. You also know it is in the Bible. Many of you must have memorized this verse.
यहाँ पर आत्मिक उन्नति का अर्थ है परमेश्वर के वचनानुसार जीवन यापन करना और परमेश्वर के खोए हुए स्वरूप को प्राप्त करना।
Then, what should you do for you to be always prosperous, accomplishing things unrestricted to the full load, and to be healthy?
लेकिन और भी गहराई के लिए आपको पूरे एक घंटे का संदेश सुनना होगा। और साथ ही व्यवस्था विवरण 28 अध्याय दो पद कहता है, फिर अपने परमेश्वर यहोवा की सुनने के कारण ये सब आशीर्वाद तुझ पर पूरे होंगे।
As said, just as your soul prospers, your soul has to prosper. So if you understand what it is for your soul to prosper and act according to it, you will be healthy and everything will go well with you.
वो जो परमेश्वर के वचन का इस तरह से पालन करते हैं, चाहे अंदर आते हैं या बाहर जाते हैं, वे आशीष पाएँगे, वे उधार देंगे, किसी से लेंगे नहीं, वे सिर बनेंगे, पूंछ नहीं, वे हमेशा ऊपर रहेंगे, कभी भी नीचे नहीं रहेंगे।
Here, soul being well means covering the lost image of God by living according to God's words in short. But in more detail, you should listen to a full one-hour sermon.
गलातियों छह अध्याय सात पद कहता है, धोखा ना खाओ, परमेश्वर ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि मनुष्य जो कुछ बोता है वही काटेगा।
Also, Deuteronomy chapter 28 verse 2 says, All these blessings will come upon you and accompany you if you obey the Lord your God.
यदि आप बिना बोए काटने की कोशिश करेंगे तो आप परमेश्वर के नियम का उल्लंघन करते हैं, परमेश्वर का उपहास उड़ाते हैं।
Those who obey God's words this way will be blessed whether they come in or go out.
जब किसान खेती करता है, यदि वे फलियां बोते हैं, फलियां काटते हैं, यदि चावल बोते हैं तो चावल काटते हैं।
They will lend and borrow from none. They will be the head, but not the tail.
और साथ ही दूसरा कुरिन्थियों नौ अध्याय छः से सात पद में लिखा है, जो थोड़ा बोता है वह थोड़ा काटेगा और जो बहुत बोता है वह बहुत काटेगा।
They will always be at the top, never at the bottom. Galatians chapter 6 verse 7 says, Do not be deceived.
हर एक जन जैसा मन में ठाने वैसा ही दान करे, ना कुड़कुड़ के और ना दबाव से, क्योंकि परमेश्वर हर से देने वालों से प्रेम रखता है।
God cannot be mocked. A man reaps what he sows. If you try to reap without sowing, you are violating the law of God and mocking God.
यहाँ तक कि यदि एक किसान के पास 100 एकड़ जमीन हो, यदि वह केवल 10 एकड़ में ही बोए तो वह उससे ज़्यादा नहीं काट सकता।
When farmers farm, if they sow beans, they reap beans. If they sow rice, they reap rice.
यदि आपके पास बड़ा विश्वास क्यों ना हो, लेकिन आप ज़्यादा बोने के द्वारा ज़्यादा काटेंगे।
Also, 2 Corinthians chapter 9 verses 6 to 7 says, Remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously.
अगर आप थोड़ा बोएंगे तो थोड़ा ही काटेंगे। परमेश्वर हमें ना केवल उतना देता है जितना हम बोते हैं, वह दबा दबा कर, हिला हिला कर और उभरता हुआ हमें देता है।
Each man should give what he has decided in his heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver.
जैसे जैसे हमारी आत्मिक उन्नति होती है, तीस, साठ और सौ गुना अधिक हमें देता है। और साथ ही यदि वह हमें लंबे समय के बाद कटनी देता है तो वह हमें जिस नाप से बोया है उससे कहीं अधिक देता है, वह भी उससे ज़्यादा जो हमें वह पहले ही दे चुका होता है।
Even if the farmer has 100 acres of land, if he sows in only 10 acres, he cannot reap more than that. Even if you have great faith, you will reap much by sowing much.
यह उस फली के समान है जो अंकुरित होती है और तेज़ी से बढ़ती है, परंतु कीमती फल जैसे कि जेंशन लंबे समय के लिए उसका इंतजार करना पड़ता है जब तक उसकी कटनी ना हो सके।
If you sow little, you can reap only little. But God does not only give what we sow. He gives us pressed down, shaken together, and running over.
और साथ ही अंकुरित फलियां कम कीमती होती है क्योंकि वे बीज बोने के बाद तेज़ी से बढ़ती है।
And as our soul is prosperous, 30, 60, or 100 times more.
यह बहुत सस्ती होती है, इसलिए जो चीज़ें तेज़ी से उगती है वो सस्ती होती है, लेकिन जिनशन ऐसी चीज़ें वो बहुत कीमती होती है और बहुत लंबा समय उन्हें उगने में लगता है।
Also, if He has us reap after a long time, He gives us much more for the same amount we have sown than He would have given back to us earlier.
प्यारे भाइयों और बहनों, कुछ लोगों को दुख महसूस होता है, वे कहते हैं कि वो देना चाहते हैं लेकिन उनके पास परमेश्वर के सम्मुख बोने के लिए कुछ नहीं है।
It is like a bean sprout grows very quickly, but expensive fruits like ginseng has to wait for a long time until it can be harvested.
परंतु यह नियम कि जो बहुत बोता है बहुत काटेगा, यह किसी धनराशि या भेंटों की मात्रा के विषय में नहीं है।
Because bean sprouts grow very quickly, they are worth little. They are very cheap.
यह पैसा नहीं है जिसे परमेश्वर ग्रहण करता है, परंतु यह हमारे हृदय की सुगंध है।
Also, lettuce grows very quickly. Those things like bean sprouts that grow quickly are cheap.
परमेश्वर ठीक ठीक जानता है कि किस प्रकार के हृदय से हम उसे देते हैं, कितने प्रेम और विश्वास से।
Things like ginseng cost a lot because it takes many years to grow.
मरकुस बारह अध्याय उस विधवा के विषय में बताता है जिसने दो दमड़ियां भेंट में दी।
Dear brothers and sisters in Christ, some People feel sorry that they do not have to sow before God even though they want to give.
यीशु उन लोगों को देख रहा था जो अपनी भेंटें खजाने में डाल रहे थे, और जब उसने एक विधवा को देखा जिसने दो दमड़ियाँ दी, उसने उसकी प्रशंसा की कि उसने दूसरों से ज्यादा दिया है।
The rule that those who sow much will reap much is not about the amount or quantity of the offerings.
उसने कहा, क्योंकि सबने धन की बढ़ती में से डाला है, परंतु उसने अपनी घटी में से जो कुछ उसका था, अर्थात अपनी सारी जीविका डाल दी।
It is not the money itself that God receives, but the aroma of our heart. And God knows exactly with what kind of heart we give to Him, with how much love and faith.
इसलिए हम देख सकते हैं कि जब परमेश्वर ने इस विधवा के हृदय को देखा तो इसने सबसे ज्यादा दिया था।
Mark chapter 12 talks about a widow who gave two small copper coins.
सारपत की विधवा के साथ भी ऐसा ही हुआ था। उसने थोड़े से तेल और आटे की रोटियां बनाई और उसे एलिय्याह को दिया।
Jesus was looking at the people who were putting offerings into the treasury, and when he saw the widow who gave two small copper coins, he praised her that she gave more than all others.
शारीरिक दृष्टि से यह बहुत छोटी सी बात थी, लेकिन यह उसके जीवन के समान ही था, क्योंकि वह एक गंभीर लंबे सूखे की अवस्था से जूझ रही थी।
He said, they, namely all other rich people, all gave out of their wealth, but she, out of her poverty, put in everything, all she had to live on.
वह सोने के बदले भी यह खाना नहीं देती। परमेश्वर ने इस भेंट को खुशी से ग्रहण किया और उसे आशीष दी और उसके बेटे को भी, कि जब तक वह सूखा समाप्त न हो गया उनका भोजन समाप्त नहीं हुआ।
So we can see that this widow gave so much that God looked at her heart.
यदि आप यह याद रखें कि परमेश्वर भेंटों की मात्रा को ग्रहण नहीं करता, परंतु उसमें जो सुगंध पाई जाती है उसे ग्रहण करता है, तो आप यह नहीं कह सकते कि मैं गरीब हूँ, मेरे पास बोने के लिए कुछ नहीं है।
It was the case with the widow in Zarephath. She cooked bread with a little bit of flour and oil she had and gave it to Elijah.
हमारे पास हमारे सदस्यों की ऐसी बहुत सी गवाहियां हैं जिन्होंने अपने पूरे हृदय से परमेश्वर को अर्पण करने के बाद आशीषें प्राप्त की है।
This was very minor in a physical sense, but it was as great as her life itself, since she was going through a severe long drought.
परमेश्वर न केवल तात्विक आशीषें देता है क्योंकि आप पैसे से बोते हैं, यद्यपि वह आपको तात्विक आशीषें ना भी दें, लेकिन सच्ची आशीषें आपके प्राण की आशीषें हैं, क्योंकि यदि आपका प्राण समृद्ध है तो सब कुछ आपके साथ भला होगा और आप स्वस्थ रहेंगे।
She exchanged this food with gold. God received this offering gladly and blessed her and her son, that their food did not run out until the drought was over.
कुरनेलियुस जो परमेश्वर का भय मानता था और अन्य जाति होने के बावजूद भी गरीबों की बहुत मदद की, और उसने प्रेरित पतरस के द्वारा अपने परिवार की उद्धार की आशीष पाई।
If you remember that God receives not the amount of your offering, but the aroma of your heart contained in it, you cannot say, I am so poor that I don't have anything to sow.
दोरकस नाम की एक महिला जो बहुत तेरे भले भले काम और दान किया करती थी, मर गई, परंतु प्रार्थना के द्वारा उसने फिर से जीवन प्राप्त किया।
There are many testimonies of our members who have received blessings after offering to God with all their heart.
दोनों ही आत्मिक और भौतिक आशीषें यीशु मसीह के द्वारा न केवल इस प्रकार के लोगों को दी जाती हैं, बल्कि हर किसी को जो विश्वास के साथ बोता है।
Of course, He does not only give material blessings because you sow money.
मैं इस संदेश का निष्कर्ष दूंगा। मसीह में प्रिय भाई और बहनों और श्रोताओं, आज मैंने आपको यीशु के चरनी में रखे जाने और गरीबी में गुजरने के विधान के विषय में बताया।
Even if He does not give you materially, the true blessing is the blessing of your soul, because if your soul is well, everything will go well with you and you will be healthy.
किस कारण से यीशु सर्वशक्तिमान परमेश्वर का पुत्र एक घुड़शाल में पैदा हुआ और चरनी में रखा गया जो जानवरों के लिए होती है, वह इसलिए कि वह मनुष्य जाति के लिए जो जानवर से अलग नहीं थे, जीवन का भोजन बन गया।
Cornelius, who feared God and helped the poor very much being a Gentile, received the blessing of his family's salvation through Peter the Apostle. A woman called Dorcas, who did many good works and charity works, died, but was brought back to life by prayer.
यीशु के इस अनुग्रह के द्वारा हम परमेश्वर का भय मान सकते हैं, उसकी आज्ञाओं का पालन कर सकते हैं, ताकि हम एक मनुष्य के समान जी सकें। मैं बहुत धन्यवादी हूँ कि प्रभु को ग्रहण करने के बाद और परमेश्वर को ग्रहण करने के बाद मैं सत्य को जान पाया और एक मनुष्य के तौर पर जीवन जी पाया।
Both spiritual and material blessings are bestowed through Jesus Christ, not only on this kind of people, but also on everybody who sows with faith.
अगर मैं इस सत्य को नहीं जानता और प्रभु को ग्रहण नहीं करता तो मैं संसारिक लोगों के समान जीवन जी रहा होता।
I will conclude the message, dear brothers and sisters in Christ viewing audiences.
मुझे गुस्सा आता, मैं गर्म स्वभाव का, दूसरों के प्रति दुर्भावना रखने वाला, हृदय के अंदर सभी प्रकार की गंदगी और अशुद्ध इच्छाओं का आनंद करने वाला बन जाता।
Today, I told you about the providence of Jesus being laid in a manger and going through poverty. The reason why Jesus, the Son of the Almighty God, was born in a stable and laid in a manger meant for animals is that he became the food of life to mankind, who is no different than animals.
लेकिन प्रभु और परमेश्वर ने इन तमाम चीज़ों को मुझसे दूर निकाला, अपने बच्चे के समान जीवन और सत्य के वचन के द्वारा नए सिरे से जन्माया और इस तरह से आज के दिन तक लगातार मैं आत्मा में बदलता रहा हूँ।
By this grace of Jesus, we can fear God and keep His commandments so that we can live as a man.
और किस कारण से यीशु जो कि सब चीज़ों का स्वामी है, इस धरती पर गरीब जीवन जिया, वह हमें अमीर बनाने के लिए था। मुझे आशा है कि आप इस विधान को महसूस करेंगे और मनुष्य के कर्तव्यों को वापस प्राप्त करेंगे और प्रभु के अनुग्रह में बने रहेंगे जिसने हमें गरीबी से छुड़ाया है।
I am so grateful that after I accepted God and the Lord, I came to know the truth and live the life as a man.
मैं प्रभु के नाम से प्रार्थना करता हूं कि आप दोनों आत्मिक और भौतिक आशीषों को प्राप्त करो और महानता से परमेश्वर को महिमा दो।
Had I not known this truth or accepted our Lord, I would have lived just like the worldly people.
हालेलुया। सर्वशक्तिमान प्रेमी पिता परमेश्वर, कृपया अपना हाथ तमाम भाइयों और बहनों पर रखें जो यहाँ पर इस प्रार्थना को ग्रहण कर रहे हैं।
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들을 위해 안수하여 주옵소서.
उनके हृदय में विश्वास को बोइए और उनके नकारात्मक विचार और शक को दूर कीजिए।
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
तमाम क्लेश और आजमाइशें उन्हें छोड़ के चले जाएं।
머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경 조직 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
पवित्र आत्मा की आग के द्वारा सिर से लेकर पैर तक उनके तमाम बीमार और दर्द भरे अंगों को जला दीजिए। यीशु मसीह के नाम से मैं आज्ञा देता हूँ, शत्रु, दुष्ट और शैतान, तमाम बीमारियां, रोगाणु, विषाणु और निर्बलताएं दूर हो।
빛이여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
ज्योति उन पर चमके। उनके तमाम असाध्य और अंतकारी रोग पवित्र आत्मा की आग के द्वारा झुलसा दीजिए।
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
तमाम प्रकार की महामारियां, मलेरिया सहित जला दीजिए।
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
तमाम संक्रामक रोग, जुकाम, बुखार उनसे दूर हो। पिता, उन्हें तमाम प्रकार के रोगाणुओं और विषाणुओं से सुरक्षा दीजिए।
어떠한 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
उन्हें तमाम प्रकार के कैंसर, पेट के कैंसर, फेफड़े के कैंसर, जिगर के कैंसर, छाती के कैंसर, गर्भ के कैंसर और आंतों के कैंसर से चंगा कीजिए।
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
और तमाम दूसरी बीमारियां जैसे कि एड्स, ल्यूकेमिया, दिमागी रक्तघात, उच्च रक्तचाप, धीमा रक्तचाप, हृदय के रोग, फेफड़े के रोग, स्त्री रोग, थायराइड के रोग और तमाम सूजन और जलन दूर हो।
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
पोलियो, लकवा, गठिया और आंत के रोगों से वे चंगे हो जाएं। तमाम प्रकार के दर्द उनसे दूर हो।
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
पीठ दर्द, सिर दर्द और मानसिक दर्द सहित मिर्गी, स्वलीनता, उदासी, तंत्रिका रोग और तमाम दूसरी मानसिक बीमारियों से वे आजाद हो जाए।
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
तमाम प्रकार के लकवे से वे खुल जाएं, उठे, चले और वे कूदे।
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
वे अच्छी आंखों की दृष्टि प्राप्त करें और अच्छी सुनने की शक्ति प्राप्त करें।
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
अंधे देखने लगे, बहरे सुनने लगे और गूंगे बोलने लगे।
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
दुर्घटना के तमाम दुष्प्रभाव को ठीक कीजिए। उनकी टूटी हड्डियां ठीक कीजिए।
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
उन्हें जलन से ठीक कीजिए। जलन और दहन संवेदना उनसे दूर हो।
화상 입은 것도 온전케 하옵시고 화기암 물러가라.
तमाम प्रकार की नशे की लत से और पदार्थ के इस्तेमाल से साफ हो जाओ।
열도 물러가라. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
पिता, मृतक कोशिकाओं, ऊतकों और तंत्रिकाओं को फिर से ठीक कीजिए और मृतकों को जिला दीजिए।
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
उन्हें आशीष दीजिए गर्भधारण की। पिता, उन्हें गर्भधारण की आशीष दीजिए।
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
यीशु मसीह के नाम से मैं आज्ञा देता हूँ, शत्रु, दुष्ट और शैतान, हवाओं के शासक, बुरी सेनाएं और उनके दास उनसे दूर हो।
잉태의 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
बुरी आत्माएं, अशुद्ध आत्माएं, धोखे की आत्माएं, झूठ की आत्माएं, अलग करने वाली आत्माएं और तमाम अंधकार के बल दूर हो।
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
दुष्टता के तमाम बंधन खुल जाएं, उनसे दूर हो, ज्योति आ जाएं।
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
पिता परमेश्वर, उन्हें ताकत दीजिए कि वे प्रार्थनाओं में पुकारें, पापों को दूर करने की उन्हें सामर्थ्य दीजिए और वे पवित्र हो जाएं।
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
वे भले स्वस्थ में बने रहें जब उनका प्राण समृद्ध होता है।
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
उनके परिवारों में भी सुसमाचार का प्रचार किया जाए। उन्हें सुरक्षा दीजिए तमाम प्रकार की दुर्घटनाओं और विपत्तियों से।
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
अपने बच्चों को, उनके घर, कार्यशालाओं और व्यापारों को सुरक्षा दीजिए पवित्र आत्मा की आग की दीवार से, स्वर्गीय सेना, स्वर्गदूतों और अपनी धधकती आंखों के द्वारा। पिता परमेश्वर, आपका धन्यवाद।
아버지 하나님 감사합니다.
सारी महिमा केवल आपको मिले।
홀로 영광 받으옵소서.
हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ, आमीन।
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘.